लेटिन अमेरिकी देश अर्जेंटीना में सोयाबीन फसल की कटाई तैयारी अभी तक शुरू नहीं हुई है, लेकिन कुछ इलाकों में फसल लगभग पक चुकी है और उम्मीद की जा रही है कि अगले सप्ताह से इसकी छुटपुट कटाई शुरू हो जाएगी। अगले महीने मार्च से फसल की कटाई तैयारी की गति तेज हो सकती है। जानकारों के मुताबिक 2023-24 सीजन के दौरान अर्जेंटीना में करीब 500 लाख टन सोयाबीन का उत्पादन हो सकता है। वहीं माना जा रहा है कि अर्जेंटीना में उत्पादन सबसे ऊंचा रह सकता है, क्योंकि अर्जेंटीना संसार में सोयाबीन का तीसरा सबसे प्रमुख उत्पादक और निर्यातक देश है, जबकि सोया तेल और सोया मील के निर्यात में प्रथम स्थान पर आता है। भारत में सोयाबीन तेल का सबसे ज़्यादा आयात अर्जेंटीना से ही होता है। पिछले सप्ताह देश के उत्तरी और मध्यवर्ती क्षेत्र में हुई बारिश से सोयाबीन की फसल को कुछ राहत मिली है, लेकिन चालू सप्ताह के दौरान पूरे देश में मौसम शुष्क और गर्म रहने का अनुमान लगाया गया है। वैसे फरवरी के अंतिम हफ्ते में बारिश होने के आसार हैं। दरअसल अर्जेंटीना में सोयाबीन तरतालीस फीसद फसल के दाने लग चुके हैं और तेरह फीसद में दाना पुष्ट होने लगा है। बीते सप्ताह फसल के विकास के लिए मौसम काफी हद तक अनुकूल रहा और वहां राष्ट्रीय स्तर पर इकतीस फीसद क्षेत्र में सोयाबीन फसल को अच्छी स्थिति में आंका गया है। जानकारों के मुताबिक यदि निकट भविष्य में मौसम के हालात अनुकूल बने रहते हैं तो सोयाबीन के उत्पादन अनुमान में कोई विशेष चेंज नहीं होगा। वहीं अमेरिकी देश में सोयाबीन की 19 फीसद फसल को कमजोर और 50 फीसद को संतोषजनक और 31 फीसद फसल को अच्छी स्थिति में आंका गया है। ऐसे में माना जा रहा है कि अर्जेंटीना में चालू सीजन के दौरान सोयाबीन का उत्पादन करीब ढाई गुना बढ़ने की संभावना है। Bureau report, market times TV.